दोस्तों, प्याज के तो अनेकों फ़ायदे होते हैं हमारे बालों के लिए, लेकिन आज मैं आपके लिए दुनिया के सबसे तीन बेहतरीन रेमेडी लेकर के आई हूँ, जिससे आपके बालों का टूटना झड़ना रुक जाएगा, बाल नए बाल उगेंगे, बालों की ग्रोथ बहुत ही ज़्यादा होगी और बालों की खोई हुई चमक वापस आएगी और बालों की जो डैमेज होगी वो भी रिपेयर होगा। तो पहला आपको बनाना है दोस्तों best hair care shampoo remedy. उसके लिए आपको अनियन पील जो है यानी प्याज के छिलके चाहिए। एक बर्तन में एक गिलास पानी, प्याज के छिलके और एक चम्मच मेथी दाना डाल करके इन सभी चीज़ों को दस मिनट तक अच्छे से उबालना है। उबालने के बाद छान ले दोस्तों। छानने के बाद आप इसमें कोई भी शैम्पू ऐड कर सकते हैं। मैं ले रही हूँ यहाँ पे बोना केयर का रेस्क्यू रिपेयर शैम्पू, जो कि बेस्ट प्रोफेशनल शैम्पू, इसको ज़रूर ट्राई करिएगा। तो एक से दो चम्मच अपने बालों के लेंथ के हिसाब से इसमें मिक्स कर दें और फिर इसी से अपने बालों को अच्छे से रेंज कर ले, धो ले दोस्तों। धोने के बाद इसको आपको ऐड करना है, आपके बालों में लगाना है बोना केयर का हेयर मास्क, जो कि ये भी रिपेयर है। शैम्पू रिपेयर के बाद आप इसको ज़रूर ट्राई करिएगा, बालों की बहुत सारी प्रॉब्लम्स ख़त्म हो जाएगी, बाल बेहद सॉफ्ट और मुलायम लगेंगे। दस मिनट अपने बालों में लगा के रखिए और फिर नॉर्मल नॉर्मल वाटर से वॉश कर ले दोस्तों। बेहतरीन चमकदार और चौंकाने वाले रिजल्ट मिलेंगे। तो दूसरा जो रेमेडी है ये भी बहुत ही बेस्ट है दोस्तों। हेयर सीरम आपके बालों की ग्रोथ को बूस्ट करेगा, हेयर लॉस को रोकेगा और बालों की जड़ों को बहुत ही ज़्यादा मजबूत करेगा। तो इसको बनाने के लिए आपको क्या करना है, एक बर्तन में लेना है दो से तीन तेज पत्ता, एक चम्मच चाय का पत्ती और एक छोटे से प्याज को काट करके डाल दे, एक गिलास पानी डाल करके इसको भी दोस्तों आपको अच्छे से उबालना है। कम से कम आठ से दस मिनट तक ज़रूर उबाले। उबालने के बाद दोस्तों इसको अच्छे से छान ले। छानने के बाद इसको ठंडा करना बिल्कुल भी ना भूलें। फिर आप इसमें ऐड कर सकते हैं कोई भी तेल। मैं यहाँ पे ले रही हूँ Castor oil, आप यहाँ पे ऑलिव ऑयल या फिर Castor oil या फिर Coconut oil कोई भी एक चम्मच मिक्स कर दे। और दोस्तों उसके बाद आपको सबसे पहले स्टेप में क्या करना है, कॉटन की मदद से बहुत ही अच्छे से अपने बालों पे जड़ों की यानी जो बालों का स्कैल्प होता है वहाँ पे लगा ले और फिर उसके बाद स्ट्रिप बॉटल में भी भर के अपने पूरे बालों के लेंथ पे भी अप्लाई कर सकते हैं। एक घंटा रखें और उसके बाद आप इसको वॉश कर सकते हैं शैम्पू से। इसके भी रिजल्ट बहुत ही बेस्ट आएंगे दोस्तों। ये तीनों के तीनों रेमेडीज़ बहुत ही अच्छे हैं। तो ये दूसरा है। तीसरी रेमेडी में मैं बता रही हूँ आपको एक्सट्रीम हेयर ग्रोथ ऑयल, जिससे आपके बालों की ग्रोथ बहुत ही ज़्यादा अच्छी और बहुत ही ज़्यादा अच्छी होगी दोस्तों। मेरे बाल बहुत ही ज़्यादा अच्छे और लंबे हो चुके हैं। तो उसके लिए हमने लिया एक बर्तन में कम से कम कोकोन Coconut oil लिया है मैंने कम से कम चार से पाँच चम्मच, और प्याज काट करके डाल दिया है मैंने यहाँ पे एक प्याज को। फिर उसके बाद एक एक चम्मच में ले रही कलौंजी, एक चम्मच मेथी दाना, कलौंजी यानी कि मंगरेला इसको बोलते हैं और मेथी दाना को फेनुग्रीक सीड बोलते हैं। उसके बाद आप इसमें कुछ करी लीव्स की पत्तियों को ऐड कर सकते हैं।
और फिर दोस्तों इसको आपको बहुत ही कम आंच पे ब्राउन, प्याज के ब्राउन होने तक अच्छे से पकाना है। फिर इसको अच्छे से छान ले। दोस्तों ये जो तेल मिलेगा बेस्ट तेल होगा। इसमें आप ऐड कर सकते हैं Castor oil एक चम्मच। Castor oil भी हमारे बालों की ग्रोथ को प्रमोट करता है। अच्छे से मिक्स करके इस तेल को आप स्टोर करके भी रख सकते हैं ठंडा करके लॉन्ग टाइम के लिए।
और फिर इसको आप जब भी अप्लाई करें, रात को सोने के पहले पूरे बालों पे अप्लाई करें। अगले दिन आप चाहें तो शैम्पू कर सकते हैं या फिर आपके पास टाइम नहीं तो एक घंटा पहले लगाएं और फिर वॉश कर लें। बहुत ही चौंकाने वाले रिजल्ट मिलेंगे दोस्तों। बाल बेहद लंबे, काले, घने, बहुत ही ज़्यादा मजबूत होंगे। मेरे बाल आप देख सकते हैं पहले से और अब में बहुत ही ज़्यादा अंतर है, क्योंकि मैं हमेशा घर की रेमेडीज़ ट्राई करती रहती हूँ। आप भी ज़रूर ट्राई करिएगा, आपको भी बेस्ट रिजल्ट मिलेगा। ये तीन रेमेडीज़ बहुत ही अच्छे हैं, आपको ज़रूर ट्राई करना चाहिए। वीडियो अच्छा लगा तो लाइक करें, कमेंट्स करें, शेयर करें। Thanks for watching.